गाज आज की इस वीडियो में बताँगा आप जीमेल आईडी से किसी दूसरे जीमेल आईडी पर कैसे मैसेज कर सकते हो इसके लिए इस वीडियो को लास तक जरूर देखो आप भी सीख जाओगे कैसे जीमेल आईडी से मैसेज करते है तब से पहले आपको यापा Gmail ID को open कर लेना, open कर लेने के बाद आपको देख सकते हो, compass बला option पर किलिक कर देना है, जैसे आप इसके उपर किलिक करगा आपको समने इस तरह का interface आ जाएगा, यापा सबसे उपर देख सकते हो, from बला option पर जो दिया हुआ है, वो मेरा Gmail ID है, और न नीचे देख सकते हो, subjectable option है, आपको किलिक कर देना है, आपको लिखना है, subjectable option के मानलो, आप किसी को आप फोटो भेज होगे, तो यापा जो subjectable option पर लिख दोगे, photos ठीक है, यापा मैं लिख दीता हूँ, photos में आपा जो एक photo भेज के आपको दिखा देता हूँ, कैसे आप तो यापर मैं photos टाइप करके जो है, आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, उसके बाद आपा नीचे देख सेक्षिए, compose email, ठीक है, के उपर किलिक करके आप यापा जो है, कोई भी लिख सेकते हो, मैं आपको दिखाने के लिए मैं आपर हेलो लिख देता हूँ, ठीक है, हलो इसने के बाद मानलों आपको यापा जो important एक file पठाना है, वहाँ पर फोटो भेजना है, ठीक है, उसके बाद इसके उपर किलिक करके एक पर किलिक करने के बाद आपको सामने है, पर photo का option आजागा, याप कोई भी एक photo आपको send करके दिखा देता हूँ, ठीक है, तो यापर जो send के उपर किलिक करो गयते हैं, आपको फोटो अपर अपलोड होने लाएगा, आपको जिसको भेज रहा होना उसके पास यापाँ चला जाएगा, फोटो भेजने के बाद आप थीरी डोट के उपर किलिक करके एक पर send वाल आप्शन पर जैसे किलिक करो यापाँ देख सक तो यापा जो है, उसके पास आपका जो फोटो यापा चला गया है, तो अगर इस वीडियो का अगर आपको फसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, और कॉमेंट सेक्शन में जरूर बतिएगा कैसे लगी है वीडियो